ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है।
सर जब दुबई दुबई गए तो सर वहाँ बिहारियों से आपने मुलाकात की, तो सर वहाँ पे सर एक सवाल रहेगा, बिहारियों के मन में नीतीश कुमार की छवि और देश के प्रधानमंत्री narendra modi की छवि, इन दोनों के बारे में क्या सोच रखते हैं वहाँ के लोग?
देखिए, modi जी की छवि जो है वो अतुलनीय है।
जी। अच्छा।
और अभी आप इसी क्रम में मैं वहाँ पे अबू धाबी में एक विश्व का शायद सबसे बड़ा मंदिर बन रहा है, उसको जिसको आदरणीय modi जी चौदह फरवरी या सोलह फरवरी को इनॉग्रेट करेंगे,
विश्व का सबसे बड़ा मंदिर, राम मंदिर से भी बड़ा मंदिर बन रहा है।
मतलब भारत के बाहर।
नीतीश कुमार जी का क्या छवि है उन बिहारियों के बीच में?
देखिए, छवि तो बहुत नकारात्मक है। और जी, मेरा तो अक्सर बात होते रहता है और मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं नीतीश जी भटक गए अपने रास्ते से।
आपने बात की उन लोगों से? नमस्कार, मेरा नाम अक्षय दीप है और आप Web Samachar देख रहे हैं। देखिए, देश के प्रधानमंत्री लगातार ना ही सिर्फ देशवासियों को एकजुट करने में लगे हुए हैं, बल्कि विश्व, विश्व में जितने भी देश के बाहर जो भारत के लोग रह रहे हैं, भारतवासी रह रहे हैं, उनको भी एकजुट करने में एक अलग पहल कर रहे हैं और लगातार उनकी जो पहल है वो साफ तौर पर तस्वीरों में या यूँ कह सकते हैं कि ऑन पेपर वो दिखता दिखता रहता है। इसी क्रम में हमारे साथ मौजूद है भारतीय जनता पार्टी के बिहार के एनआरआई सेल के कन्वेनर Manish Sinha जी। पिछले दिनों ये दुबई भी गए थे, इनकी मुलाकात केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल साथ ही साथ अश्विनी चौबे से हुई। क्या कुछ खास बातें हुई, क्या कुछ प्लानिंग हुआ, कैसे बिहार वासियों को एकजुट करें, क्या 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 कुछ अलग करने का प्लानिंग है, सब जानेंगे। सर सबसे पहले तो स्वागत है सर आपका।
नमस्कार।
सर दुबई गए, सिर्फ घूम के आ गए या फिर कुछ काम की बात भी हुई?
नहीं देखिए, <clears throat> दुबई में हमारा इंडियंस पीपल फोरम आईपीएफ का बिहार काउंसिल का लॉन्च था, इनॉग्रेशन था, तो इस सिलसिले में हम लोग गए थे दुबई।
जी। अच्छा। अच्छा अच्छा। सर ये है क्या सर ये?
ये एक, एक ऐसा संस्था है जो भारत का संस्था है दुबई के अंदर, और भारत का हर एक राज्य का उसका चैप्टर होता है, ताकि अगर मान लीजिए कि आप मान लीजिए कोई बिहारी वहाँ पे कोई, कोई प्रॉब्लम फंसा है, मजदूर कोई फंसा है या कोई तरह की भी दिक्कत है, तो वो लोग उनको कांटेक्ट कर सकते हैं और वो लोग उनको हेल्प करेंगे।
जी। अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा। हम्म हम्म। सर वैसे तो सर हर देश में एम्बेसी, एम्बेसी भी तो होती है।
ये लोग समझ लीजिए कि लोग और एम्बेसी के बीच का लिंक भी है ये लोग।
अच्छा अच्छा अच्छा। ये मतलब एक तरह से भाजपा का एम्बेसी तरह का कुछ है क्या?
नहीं, भाजपा से नहीं मतलब है, ये एक, ये एक वहाँ की सामाजिक, सामाजिक संस्था है,
केंद्र, अच्छा, केंद्र सरकार का ये एक तरह से मतलब एम्बेसी से अलग है ये।
वहाँ की एक संस्था है, ये संस्था है जी, जिसका रूट्स पूरे इंडिया का फैला हुआ।
अच्छा, वहाँ की संस्था है। अच्छा अच्छा अच्छा।
तो उसका बिहार चैप्टर, क्योंकि देखिए बिहार में के करीब चार से पाँच करोड़, अ, लाख लोग दुबई में रहते हैं, यूएई में रहते हैं, एक बहुत बड़ी संख्या बिहारियों की है, जिसमें अधिकतर लोग तो, अ, काफ़ी लोग मजदूर हैं।
अच्छा। हाँ, बेशक बेशक, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और आजकल आप देखिएगा बहुत यंग प्रोफेशनल्स जा रहे हैं वहाँ पे, और बिजनेस भी बहुत लोग वहाँ सेटअप कर रहा है।
हम्म हम्म, बेशक।
तो उनका जो वॉइस है उनको सरकार तक पहुंचाना, एम्बेसी तक पहुंचाना।
जी जी।
और दूसरा उनका है कि अपना कल्चर, बिहार का कल्चर कैसे दूसरे देश में फैलाएं, तो यूएई के अंदर अपना कल्चर।
बिहार का कल्चर। जी। अच्छा।
तो ये जो कार्यक्रम था उसका आईपीएफ का बिहार काउंसिल का इनॉग्रेशन था।
सर कितने दिनों का कार्यक्रम हुआ था सर?
ये एक रात का कार्यक्रम था, एक दिन का कार्यक्रम था।
अच्छा सर। हाँ।
सुबह में हमारा आईपीएफ का बिजनेस मीटिंग हुआ, तो उसमें बिहार के जितने प्रतिष्ठित बिजनेसमैन हैं वो लोग आए थे और बिहार में इन्वेस्टमेंट पर चर्चा हुई।
हम्म।
और उसके बाद शाम को हमारा एक सांस्कृतिक कार्यक्रम था जिसमें अश्विनी चौबे जी चीफ गेस्ट थे और करीब 500-600 बिहारी वहाँ जुटे थे।
अच्छा हम्म। जी। जी।
एक अलग अलग मज़ा था वहाँ पे और वो भोजपुरी गाना, मैथिली गाना चल रहा था और एकदम बिहार का लग रहा था कि मिनी बिहार है।
अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ हाँ। एक हाँ। मतलब मतलब भारतीय जैसा माहौल वहाँ पे एकदम। भारत नहीं बल्कि बिहार जैसा।
बिहार एकदम मिनी बिहार समझ लीजिए कि, क्योंकि वहाँ पे मान लीजिए कि आप दो तीन घंटा आप बिहार के बारे में बात हो रही है, गाना हो रही है, लिट्टी चोखा खा रहे हैं लोग, तो एक बहुत ही मतलब अच्छा लग रहा था वहाँ जाकर।
अरे वाह अच्छा। अच्छा लिट्टी चोखा दुबई में लिट्टी चोखा।
जी जी, आपको मतलब जानकर आश्चर्य होगा कि बिहार में दो तीन ऐसे रेस्टोरेंट हैं जहाँ लिट्टी चोखा मिलता है, जिसका नाम भी भोजपुरिया है या ऐसा ऐसा नाम है।
अरे वाह। हम्म हम्म। दुबई में।
जी जी, तो अगर आप लोग दुबई कभी जाएं तो ज़रूर वहाँ पे भी इन लोगों से मिले।
अच्छा अच्छा।
दुबई के अंदर एक बहुत स्ट्रांग बिहार की एक कम्युनिटी है और जो लोग उससे लिंक नहीं है ज़रूर लिंक हो, because हमारे लिए यहाँ पर वापस ये लोग हमारी मदद कर सकते हैं, क्योंकि ये लोग वहाँ, जैसे वो लोग वहाँ पे जुड़े हुए हैं वहाँ के कम्युनिटी से, वहाँ के इन्वेस्टर से, तो ये लोग उन लोगों को कनेक्ट कर सकते हैं हम लोग से, और ताकि बिहार में इन्वेस्टमेंट आ सके।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा बेशक। जी। हम्म। वो किस तरह से सर? हाँ हाँ। जी जी। जी। तो सर एनआरआई सेल जो है सर उसका और भी क्या कुछ मेन काम क्या है? कई लोग नहीं जानते एनआरआई सेल का मतलब कई लोग अभी भी मतलब उसके बारे में कुछ खास नहीं जानते। तो मतलब मुख्य एजेंडा क्या है एनआरआई सेल का जो भाजपा के द्वारा जो अलग एक बनाया गया ये जो संगठन बनाया गया मेन मुद्दा क्या होता है मेन एजेंडा क्या होता है इसका?
अब आप देखिए गुजरात की जो कम्युनिटी है, जो गुजरात के बाहर एनआरजी जो है, नॉन रेजिडेंट गुजराती, वो कितने पावरफुल है।
जी। हम्म हम्म। बेशक।
वो वो वहाँ की सरकार में की मदद करते हैं, वहाँ से फंड्स भेजते हैं, वहाँ से आइडियाज़ देते हैं, वहाँ से बिजनेस प्रमोट करते हैं।
जी जी।
तो गुजरात की जो कम्युनिटी है वो बहुत स्ट्रांग है और बिहार का जो कम्युनिटी है वो गुजरात से भी नंबर में ज़्यादा है।
हाँ वो तो है वो तो है।
हम लोग करीब अगर पूरे विश्व को मिला लीजिए तो हम लोग डेढ़ दो दो ढाई करोड़ लोग हैं, और पूरे विश्व को मिला लीजिए तो मतलब बिहार से बाहर हम बोल रहे हैं, बिहार से बाहर दिल्ली बॉम्बे भी होता है, और इंडिया के बाहर भी अगर आप देख लीजिए तो कई ऐसे ऐसे देश हैं जहाँ के बिहारी प्रेसिडेंट भी हैं, जैसे मॉरिशस हो गया, फिजी हो गया।
हाँ। अच्छा। हाँ। अच्छा। जी जी जी। जी जी जी। हाँ बिल्कुल वहाँ पे तो है बिहार के प्रेसिडेंट है।
तो हमारा प्रॉब्लम यह है कि हम लोग शायद इनकी वैल्यू को समझते नहीं हैं, क्योंकि इन लोग को जब हम जोड़ के अपने साथ लाएंगे ना, तब बिहार का विकास में
जी। हम्म। यहाँ तक कि नेपाल में भी बिहारी बहुत है इंडियन बहुत है।
जहाँ भी बिहारी है, जहाँ भी ये देखिए जो भी बिहार से निकला है अधिकतर लोग उसमें सक्षम हुए हैं, बहुत प्रोग्रेसिव है, उनका थॉट प्रोसेस प्रोग्रेसिव है और ये दिल से जुड़े भी हुए हैं बिहार से।
और काफ़ी प्रोग्रेसिव भी है। जी।
आप हम लोग जब जाते हैं दुनिया भर में घूमते हैं, लोगों से बात करते हैं, बिहारी से मिलते हैं, तो वो लोग चाहते हैं कि बिहार का डेवलपमेंट।
जी।
अब वो लोग ये देख रहे हैं कि भारत का डेवलपमेंट हो रहा है, मोदी जी, आदरणीय मोदी जी के चलते बिहार, भारत तो अब क्या पाँचवा नंबर पे आ गया, अब बहुत जल्दी तीसरा नंबर पे आ जाएगा।
जी। हाँ। जी, पाँचवा नंबर पे आ गया। जी।
अब उनके मन में ये है कि भाई जब भारत के, भारत का इतना विकास हो रहा है तो बिहार का कब होगा?
हाँ।
ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है।
सर जब दुबई दुबई गए तो सर वहाँ बिहारियों से आपने मुलाकात की, तो सर वहाँ पे सर एक सवाल रहेगा, अ, बिहारियों के मन में नीतीश कुमार की छवि और देश के प्रधानमंत्री नित- अ, narendra modi की छवि, इन दोनों के बारे में क्या सोच रखते हैं वहाँ के लोग?
देखिए, मोदी जी की छवि जो है वो अतुलनीय है।
जी। अच्छा।
और अभी आप इसी क्रम में मैं वहाँ पे अबू धाबी में एक विश्व का शायद सबसे बड़ा मंदिर बन रहा है, उसको जिसको आदरणीय मोदी जी चौदह फरवरी या सोलह फरवरी को इनॉग्रेट करेंगे,
विश्व का सबसे बड़ा मंदिर, राम मंदिर से भी बड़ा मंदिर बन रहा है।
मतलब भारत के बाहर। तो उसका भूमि पूजन करने का भी हमें मौका मिला, हम लोग ने एक ईंटा भी रखा उस पर।
अच्छा, भूमि पूजन भी हो गया।
जी, भूमि ईंटा मैंने रखा था।
जी हाँ हाँ जी हाँ, मैं खबरों में चलाया था वो।
हाँ हाँ जी। तो आप जब वो मंदिर जाएंगे आप देखेंगे कि एक मुस
जी। सर आपको ये सौभाग्य प्राप्त हुआ तो सर कैसा?
मुझे अं, अंदर से इतनी खुशी हुई, इतनी खुशी हुई, और पूरे टीम के साथ जब हम लोग गए देखे तो देखे कि इस देश में हमारे संबंध इतने अच्छे हैं।
जी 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 जी। जी।
मोदी जी जब से आए हैं हमारे संबंध खास करके मुस्लिम राज्यों से इतना बढ़िया हो गया है।
हम्म। जी। जी।
यूएई एक मुस्लिम प्रदेश है, लेकिन देखिए उन्होंने जो ज़मीन पहले दिया, वो लोग इतिहास बता रहे थे कि पहले वो लोग पाँच का एकड़ दिए, फिर सात एकड़ दिए, करते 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 वो बाईस एकड़ ज़मीन फ्री में दिए वो लोग मंदिर के लिए।
एक एक समय मंदिर के लिए? अरे
और वो आप वो जब मंदिर देखेंगे, जब वो बन जाएगा पूरी तरह, अभी तो हम लोग उसका मतलब हमको लगता है सेवेंटी एटी परसेंट बन चुका है, तो फरवरी में इनॉग्रेशन है उसका,
जी। हाँ, कब तक कंप्लीट हो जाएगा? फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर,
चौदह या सोलह फरवरी को उसका इनॉग्रेशन होगा।
दो हज़ार चौबीस में।
जी जी, प्रधानमंत्री उसमें जाने वाले हैं।
अच्छा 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 अच्छा।
बहुत बड़ा कार्यक्रम होने वाला है, बहुत भव्य कार्यक्रम होने वाला है, उसमें एक लाख भारतीय जुटेंगे उस कार्यक्रम में, वहाँ के रहने वाले।
अरे वाह, एक लाख भारतीय जुटे। अच्छा अच्छा अच्छा।
तो हम चाहते हैं कि ये जो भारत का इमेज है भारत के बाहर, वैसा इमेज बिहारियों का भी हो, बिहारी भी जुटे।
जी।
जब हम लोग भी जाएं, जब हमारे भी कोई नेता जाएं तो ऐसे हज़ारों में लोग आएँ, वहाँ से इन्वेस्टमेंट आए बिहार में।
जी। बेशक। जी।
अभी तो खैर इन्वेस्टमेंट का कोई मतलब नहीं है, अभी तो कोई इन्वेस्टमेंट करने वाला नहीं, लेकिन जब हमारी सरकार आ जाए अगले एक, एक साल डेढ़ साल में, तो हम लोग ऐसा एक माहौल तैयार करके रखें कि इन्हीं बिहारियों से जितने भी लिंक लोग हैं, इनके थ्रू हम इतना इन्वेस्टमेंट पूरी दुनिया से लाएं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
ये हमारा मुख्य उद्देश्य है।
सर सर दूसरा सवाल का जवाब नहीं दिया आपने। नीतीश कुमार जी का क्या छवि है उन बिहारियों के बीच में?
देखिए, छवि तो बहुत नकारात्मक है। और जी, मेरा तो अक्सर बात होते रहता है और मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं नीतीश जी भटक गए अपने रास्ते से, और हमारा जो दशा है, या दुर्दशा जो कहिएगा आज बिहार का,
आपने बात की उन लोगों से? हाँ। हम्म। हम्म। मतलब जब तक भाजपा के साथ थे तब तक ठीक थे।
उसमें भी और भी बहुत कुछ कर सकते थे, लेकिन
हाँ।
आज आप देख ही रहे हैं, सब लोग देख रहे हैं हमारा क्या स्थिति है।
जी जी जी।
अभी हमारा जो इनकम है,
जी।
जो हमारे युवा कमा रहे हैं, एक तो कई के पास नौकरी नहीं है, अधिकतर लोग के पास।
जी। बेशक। सबसे बड़ी समस्या है ये।
दूसरा जो कमा रहा है वो भी बहुत कम कमा रहा है।
हम्म।
आपका आपका पर कैपिटा इनकम वन थर्ड है।
हाँ।
तो देश के लोग पंद्रह हज़ार अगर मान लीजिए कमा रहे हैं तो आप पाँच हज़ार कमा रहे हैं।
जी।
तो ऐसा हम लोग मेहनती हैं, हम लोग बौद्धिक शक्ति रखते हैं, सब कुछ रखते हैं, हम लोग कम क्यों कमा रहे हैं? तो कहीं ना कहीं ये इसमें लीडरशिप, आप देखिएगा बिहार का विकास जब अच्छा नेता हुआ है, आप 2000 साल भी पहले जाइए, कोई अच्छा राज्य हुआ है तो बिहार बहुत विकास किया है।
हम्म। हम्म।
वैसा माहौल अगर मिले ना, जो कि मिलेगा बहुत जल्दी, एक अगले कुछ दिनों, कुछ सालों के अंदर ही, तो बिहार एक वापस एक विकसित राज्य में, विकसित राज्य बनेगा।
हम्म।
देखिए आप साउथ कोरिया ये सब कंट्री देखिए तो सब पंद्रह साल में डेवलपिंग से डेवलप कंट्री हो गया।
बेशक डेवलप हो गया।
तो हम लोग भी बिहार को दस साल में डेवलप की श्रेणी में लेके पहुंच सकते हैं।
सर बातों बातों में आपने इशारों इशारों में यहाँ तक ये बात कह ही दी कि मतलब पच्चीस में आपकी सरकार बन रही है भाजपा की।
जो माहौल है आप देख रहे हैं कितना फ्रस्ट्रेशन है लोगों में। अब आप कुछ भी कर रहे हैं अपने आप को बचाने के लिए भी, कभी कोई एक फॉल्स जाति गणना का जिसे कोई साइंटिफिक बेसिस नहीं है उसको लाते हैं, कभी कुछ करते हैं, कभी सोचते हैं कि हम लोग दो अलाइन हो जाएंगे तो लोग भी अलाइन हो जाएगा।
हम्म। हम्म। जी।
ऐसा थोड़ा क्या लोग मैथमेटिक्स तो नहीं है ना कि one plus one is equal to two हो जाता है, वैसा नहीं होता है।
जी जी।
लोग के, के अंदर भावना है, लोग परेशान हैं, आपके जस्ट जुड़ने से कुछ नहीं होता है।
हम्म हम्म।
भाजपा की सरकार पूर्ण रूप से बहुमत में आने वाली है।
जी।
पहले तो अगला चौबीस में हम लोग modi जी को चालीस से चालीस सीट जिताकर modi जी को और मजबूत करेंगे, उसके बाद पच्चीस में सरकार बनाएंगे।
हम्म। तो इंडिया वाले कहते हैं कि एक भी सीट नहीं मिलेगा। तेजस्वी यादव, राहुल गांधी लगातार मतलब कहते रहते हैं कि बिहार तो छोड़िए, मतलब देश भर में हम सौ का आंकड़ा भी नहीं पार कर पाएगी भारतीय जनता पार्टी।
अब इनका कितना क्रेडिबिलिटी दिया जाए, अभी तो इनके पास एक भी सीट भी नहीं है, लोकसभा एक भी सीट नहीं है इनके पास। और हाँ, और ये लोग सीधे सरकार कैसे बना सकते हैं?
राजद के पास। जी। जी।
तो इन लोग की क्रेडिबिलिटी, modi जी ने काम किया है नौ साल में, आपने देखिए देश को जिस रास्ते पे modi जी ले गए, जबकि आप अगल बगल सब देश को देख लीजिए, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, सब देख लीजिए, नेपाल, क्या स्थिति है कोरोना के बाद, और हम लोग कहाँ हैं?
जी। जी। हम्म हम्म। जी।
हम लोग तो अब वेस्टर्न वर्ल्ड से कम्पीट कर रहे हैं, कम्पीट क्या कर रहे हैं, उनसे अच्छा कर रहे हैं अभी तो।
हम्म हम्म।
आप देखिए कि अमेरिका में भी कभी कभी राइस के लिए लाइन लग जाता है ख़रीदने के लिए, यूके के सुपरमार्केट में सामान नहीं मिल रहा है, कहीं तेल नहीं मिल रहा है, इतनी मतलब वहाँ पे महंगाई है।
हाँ।
और हमारा देश ऐसा लगता है जैसे बाकी दुनिया से कोई मतलब हम लोग प्रोग्रेस से प्रोग्रेस किए जा रहे हैं हम लोग।
सर एक आरोप लगाया गया था राजद के राजद के ही नेता के तरफ से कि अनाज तो दिया जा रहा है गरीबों में, पर उसमें देश के प्रधानमंत्री की तस्वीर भी दी छाप के दी जा रही है, यानी कि मतलब प्रमोशन कर रहे हैं वो।
अब सभी आरोपों पर आप टिप्पणी नहीं करना चाहिए मेरे ख्याल से, क्योंकि मेरे ख्याल से वर्थ भी नहीं है इसके बारे में बात करना, क्योंकि ये लोग आपका स्तर स्तर गिराते जाएंगे, स्तर गिराते ऐसे ऐसे और और अनाज मिल रहा है इसकी खुशी नहीं है उनको।
हम्म। अनाज अनाज तो मिल अनाज तो मिल ना इसके बारे
देखिए, कोरोना के समय जबकि कितने कंट्री बैंकरप्ट हो गए, उसमें हमारे देश के कि जो गरीब हैं उनको खाने का कभी दिक्कत नहीं हुआ।
हाँ। जी।
तो इससे बड़ा और इससे मतलब ये सब आशीर्वाद है मोदी जी के लिए। ये लोग शायद इस बात को समझते नहीं हैं। हम्म।
सर, जाते जाते एक और आखिरी सवाल ये रहेगा सर, अगर कोई आपके साथ जुड़ना चाहे एनआरआई सेल का, जो भी आपके साथ बिहार आई आईपीएफ में जो जुड़ना चाहे, जो मतलब देश के बाहर जो रहते हैं, वो क्या प्रोसेस होगा सर? प्रोसेस के बारे में कुछ बताना चाहें।
देखिए, हम अभी बहुत जल्दी अपना रजिस्ट्रेशन ड्राइव स्टार्ट करेंगे, तो एक लिंक हम लोग लाएंगे और अगर आप बिहार के बाहर हैं और बिहार से जुड़ना चाहते हैं तो हम आपका खुले दिल से स्वागत करेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म।
लाखों के लाखों में लोगों में, मतलब हम चाहेंगे कि हमारे मेंबर्स लाखों लाख हों, खाली भारत में ही नहीं, भारत के बाहर पूरे विश्व से लोग हों। और ये ड्राइव हमारा बहुत एक महीना के अंदर शुरू होने वाला है।
कोई चार्जेस वगैरह भी लगे?
कुछ चार्जेस नहीं, इसमें कोई चार्जेस नहीं होता जी नहीं।
कोई चार्जेस। चलिए, तो हमारे साथ Manish Sinha जी थे, भारतीय जनता पार्टी के एनआरआई सेल के कन्वेनर हैं और साफ तौर पर सबसे बड़ी बात इन्होंने कही है कि 22 एकड़ में एक मुस्लिम देश में 22 एकड़ में मतलब भारत के बाहर सबसे बड़ा मंदिर जो कि यूएई में बन रहा है, दुबई में बन रहा है, तो ये एक बहुत बड़ी खबरी है।